गुड मॉर्निंग बच्चों। बहुपद की हम बीजीय सर्वसमिकाएँ कर रहे हैं। दो एग्जाम्पल एग्जाम्पल सोलह और एग्जाम्पल सत्रह, ये पिछली वीडियोस में करवा चुकी हूँ। इन पे बेस्ड क्वेश्चन वन और टू भी करवा चुकी हूँ मैं। आज हम एग्जाम्पल एटीन करेंगे और उस पे बेस्ड एक्सरसाइज में से क्वेश्चन हम करेंगे। एक्सरसाइज 2.5 चल रही है हमारी। एग्जाम्पल 18 हम कर रहे हैं आज। गुणनखंड ज्ञात कीजिए। फर्स्ट पार्ट है 49 ए का स्क्वायर प्लस सत्तर ए बी प्लस पच्चीस बी का स्क्वायर। सोल्यूशन शुरू करते हैं इसका। 49 ए का स्क्वायर प्लस सत्तर ए बी प्लस पच्चीस बी का स्क्वायर। देखो फोर्टी नाइन ए स्क्वायर, इसको हम लिख सकते हैं सेवन ए का होल स्क्वायर। इधर है पच्चीस बी का स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं पाँच बी का स्क्वायर। उसके बाद अब बीच में देखो, बीच में टू इंटू एक बार ये लिख दो, एक बार ये लिख दो, seven A into five B. देखो सेवन फाइव the thirty five, thirty five to the seventy, या या फिर five to the ten, ten seven the seventy. आ गया ना ऊपर वाला नंबर अपने आप आ गया, हमें कुछ करना ही नहीं पड़ा। हमने तो क्या किया, टू लिखा, एक बार सेवन ए लिख दिया, एक बार यहाँ से फाइव बी लिख दिया। अब हमारे पास एक सर्वसम्मिका है वन, सर्वसम्मिका वन में हमारे पास x प्लस वाई का whole square is equal to x का square plus two x y plus y का स्क्वायर। यही हमारे पास, या इसको हम अगर क्या क्या लिखें, एक्स का square plus two x y plus y का square is equal to x plus y का होल स्क्वायर। इसको ये पहले लिख दिया क्योंकि हमारा क्वेश्चन इस फॉर्म में है, ठीक है। अब यहाँ पे तुम देख रहे हो, अब अगर इसकी हम इससे तुलना करें x square plus two x y plus y square, इसके हम इससे तुलना करें तो एक्स की जगह सेवन ए आएगा और वाई की जगह फाइव बी आएगा। अब इसमें हम वैल्यूज़ पुट कर देंगे seven a plus five b का होल स्क्वायर, ये हमारा आंसर आएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं आंसर, आपके बुक में जो आंसर दिया है वो इस फॉर्म में दिया हुआ है। दो बार लिख दिया seven a plus five b, seven a plus five b, ये आंसर। सर्वसम्मिका जो हुई है वो ये वाली यूज़ हुई है, एक्स प्लस वाई का whole square, x square plus two x y plus y square.
अब हमें इस फॉर्म में दी हुई जो हमने ये है हमारा, ये इस फॉर्म में है, इसलिए मैंने इसको पहले लिख दिया आंसर के फॉर्म में हमने इसको। अब x की जगह सेवन और y की जगह फाइव भी, ये हमारा इससे आंसर आ जाएगा। अब इसके सेकंड पार्ट पे आते हैं हम। हमारा क्वेश्चन है पच्चीस अपॉन फोर एक्स का square minus y square upon nine. हम इसको कैसे लिख सकते हैं? ये पच्चीस जो है वो पाँच का वर्ग होता है, फोर जो है वो टू का वर्ग होता है, और ये एक्स का वर्ग दे रखा है, यहाँ वाई का वर्ग और नौ जो होता है वो थ्री का वर्ग होता है। अब यहाँ भी वर्ग, यहाँ भी वर्ग, यहाँ भी वर्ग, इन तीनों को बाहर निकाल देंगे। फाइव अपॉन टू एक्स का वर्ग हो गया plus y upon, sorry minus है यहाँ तो, इसको ठीक करो, ये कट करके माइनस कर रही हूँ मैं, वाई अपॉन थ्री का होल स्क्वायर। अब ये इसमें सूत्र हम कौन सा लगा रहे हैं, सर्वसम्मिका टू का यूज़, थ्री का यूज़, सर्वसम्मिका थ्री का यूज़ हम कर रहे हैं इसमें। एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का square is equal to x plus y और एक्स माइनस वाई। अब इस फॉर्म में आ गया, देखो एक्स की जगह फाइव पॉइंट टू एक्स है, इसका स्क्वायर हो गया और माइनस का चिन्ह है बीच में, बीच में माइनस है, वाई अपॉन थ्री, ये वाई अपॉन थ्री का स्क्वायर, यहाँ वाई का स्क्वायर, तो इस फॉर्म में आ गई। अब हम क्या करेंगे कि ये जो एक्स है इसकी जगह तो लिख देंगे फाइव पॉइंट टू एक्स, इसको हम लिख देंगे five upon two x plus y upon three और five upon two x minus y upon three, ये इसका आंसर आ जाएगा। इस पे बेस्ड अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। उपयुक्त सर्वसम्मिकाएँ प्रयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड कीजिए। फर्स्ट पार्ट है हमारा नाइन एक्स का square plus six x y plus y का स्क्वायर। उदाहरण हमने अट्ठारह करा, फर्स्ट पार्ट सेम ऐसा ही है। देखो नाइन एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री एक्स का स्क्वायर, ये छोड़ दो अभी। यहाँ पे देखो वाई का स्क्वायर, बीच की जगह को अपने आप करो, क्या करेंगे टू इंटू एक बार थ्री एक्स लिख दिया, एक बार वाई लिख दिया। देखो three to the x y, three to the six x y, same आई ऊपर वाला, हमने इसे तो नहीं करा कुछ, इसको तो नहीं करा हमने, इन दोनों का यूज़ करा हमने। सर्वसम्मिका फर्स्ट का यूज़ हो रहा है इसमें, सर्वसमिका फर्स्ट क्या है हमारी? अब हम इस समीकरण की इससे हम तुलना करेंगे। एक्स स्क्वायर, अब एक्स का स्क्वायर, अब एक्स की जगह थ्री एक्स, वाई की जगह वाई, तो हम यह कर क्या करेंगे, ये एक्स की जगह तो रख देंगे थ्री एक्स और वाई की जगह वाई रहेगा, क्योंकि यहाँ पहले थ्री एक्स है फिर वाई है, तो यहाँ पे थ्री एक्स फिर वाई रख देंगे। ये हो गया three x plus y into three x plus y, ये आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है फोर वाई का square minus four y plus one. Solution शुरू करते हैं इसका। फोर वाई का square minus four y plus one, इस फोर वाई को हम लिख सकते हैं टू वाई का होल स्क्वायर, इसको छोड़ देंगे बीच में। अब ये वन को देखो, वन को हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, बीच में हम टू अपनी ओर से लेंगे, एक बार टू वाई लिख देंगे, एक बार हम वन लिख देंगे। अब इसमें सर्वसमिका टू का यूज़ करेंगे, वो क्या है हमारी x minus Y का होल स्क्वायर, इसे माइनस आ रहा ना इसलिए माइनस वाली ली हमने, एक्स का square minus two x y plus y का स्क्वायर, या फिर एक्स का square minus two x y plus y का square is equal to x minus y का होल स्क्वायर। अगर इनकी हम तुलना करते हैं, अगर हम इनकी तुलना करते हैं तो देखो x की जगह तो टू वाई है और y की जगह वन है, बीच में माइनस का sign, two y minus one का होल स्क्वायर, एक्स की जगह लिख देंगे टू वाई और वाई की जगह लिख देंगे वन, ये इसका आंसर होगा two y minus one into two y minus one, ये इसका आंसर आ जाएगा। थर्ड पार्ट इसका है एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। सोल्यूशन शुरू करते हैं, ये पहले नोट करते हैं हम क्वेश्चन। इसको लिख देंगे एक्स का होल स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर और सौ को लिख देंगे दस का स्क्वायर, एक्स का whole square minus y upon ten का होल स्क्वायर। अब इससे मिलता जुलता सूत्र आपका है सर्वसमिका थर्ड में, वो क्या है एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का square is equal to x plus y और एक्स माइनस वाई, या फिर हम इसको लिख सकते हैं, इसको पहले लिख दो, नहीं इसमें जरूरत नहीं हमें, हमें ये तो हमारा इसी फॉर्म में एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर। अब हम इसको लिखते हैं ये हो गया एक्स का square minus y upon ten का whole square is equal to, अब एक्स की जगह तो एक्स ही, वाई की जगह वाई अपॉन टेन, यहाँ पे एक्स की जगह तो एक्स ही है, सेम है, एक्स में एक्स है और वाई की जगह y upon ten, x plus y upon ten, x को एक्स लिया, वाई की जगह क्योंकि यहाँ वाई अपॉन टेन है तो यहाँ भी हमने वाई अपॉन टेन ले लिया, x minus y upon ten है यहाँ पे तो वाई अपॉन टेन ले लिया। ये हमारा आंसर हो गया। यहाँ पे लिख दो तुलना करने पर, तो ये आपका एग्जाम्पल एटीन और क्वेश्चन नंबर थ्री ये फिनिश होता है। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए इन सब क्वेश्चंस की, इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है। Okay, thank you.